लखीमपुर खीरी जिले के तहसील पलिया में गन्ना किसानों की समस्याओं को लेकर भारतीय किसान मजदूर यूनिट के राष्ट्रीय अध्यक्ष एस के सिंघानिया के नेतृत्व में सैकड़ों की तादाद में किसानों ने बजाज चीनी मिल गेट पर एकत्र होकर प्रदर्शन करते हुए एक ज्ञापन चीनी मिल अधिकारियों व तहसीलदार को सौंपा। इस दौरान पुलिस प्रशासन ने सभी थानों की पुलिस को सुरक्षा के मद्देनजर चीनी मिल के बाहर तैनात कर दिया। शुक्रवार को किसानों, मजदूरों एवं जनहित की समस्याओं के निराकरण के लिए सदैव प्रयासरत रहने वाले संगठन भारतीय किसान मजदूर यूनिट के राष्ट्रीय अध्यक्ष एस के सिंघानिया ने सैकड़ों किसानों के साथ पलिया चीनी मिल पहुंचकर बजाज हिंदुस्तान शुगर मिल द्वारा किसानों का पिछले सत्र का गन्ने का बकाया भुगतान न दिए जाने के विरोध में कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान उनके द्वारा एक ज्ञापन तहसीलदार आशीष कुमार सिंह व जीएम केन को सौंपा गया। राष्ट्रीय अध्यक्ष एस के सिंघानिया ने कहा कि गन्ना किसानों का पुराना बकाया भुगतान न करके पुनः में सत्र की पढ़ाई प्रारंभ कर दिया गया है, जबकि शुगर केन एक्ट में भी किसानों को गन्ने का भुगतान 14 दिनों में किए जाने की व्यवस्था दी गई है। गन्ना बाहुल्य क्षेत्र होने की वजह से किसान पूर्णतः गन्ने के बकाया भुगतान पर निर्भर है। संगठन के द्वारा कई बार चीनी मिल सहित उच्च अधिकारियों को पत्र लिखकर बकाया गन्ना भुगतान की मांग की गई, परंतु अभी तक किसानों का बकाया भुगतान नहीं किया गया है। अध्यक्ष एस के सिंघानिया ने बताया कि चीनी मिल के जीएम केन के द्वारा वार्ता के दौरान बताया है कि तीन दिन में वह साढ़े सत्रह करोड़ रुपए किसानों के लिए रिलीज करेंगे, जिसके बाद अगले 30 दिनों में साढ़े सत्रह करोड़ रुपए रिलीज करेंगे और 15 मार्च तक पूरा पेमेंट कर देंगे। जबकि हम लोगों की मांग है कि दिसंबर माह में ही पूरा नहीं तो आधा पेमेंट कर दिया जाए, क्योंकि चीनी मिल पर लगभग 232 करोड़ रुपया कुल बकाया है। यदि चीनी मिल प्रशासन द्वारा पिछले सत्र का संपूर्ण बकाया भुगतान ब्याज सहित 20 दिनों के अंदर नहीं किया जाता तो संगठन 26 दिसंबर 2020 को शारदा पुल भीरा पलिया मार्ग पर चक्का जाम करते हुए रोड रोको आंदोलन करने सहित गन्ना सोसाइटी भीरा पलिया का घेराव करने के लिए बाध्य होगी एवं घेराव करेगी, जिसमें किसी प्रकार की जनहानि, धनहानि, रोड जाम से सरकारी संपत्ति आदि सहित सभी प्रकार की छत की संपूर्ण जिम्मेदारी चीनी मिल प्रशासन एवं प्रशासन की होगी। इस दौरान गोला सीओ पलिया, गौरी फंटा, चंदन चैकी व संपूर्णा नगर कोतवाली की पुलिस मौजूद रही।
का एक आम गन्ना किसान हूँ। हमें कई सालों से पेमेंट रोक रोक के दिया जा रहा है, एक साल का ड्यू रखा जा रहा है, बैंक ब्याज हमें पड़ रहा है। पलिया के किसान की हालत खस्ता है। अधिकारियों से गुहार लगाई जाती है, केवल मौखिक आश्वासन के अलावा यहाँ कुछ नहीं मिल रहा। आज मजबूरी में किसान रोड पे उतरा है। हमारे भाई हमारा समर्थन करने आए हैं, इनका हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। आज जो मांगे रखी गई हैं, अगर इन मांगों पे कोई निष्कर्ष नहीं निकलता है तो हम संगठनों के साथ बैठ के का एक निचोड़ निकालेंगे, एक हल निकालेंगे और एक अल्टीमेटम डेट देंगे और उसके बाद एक बड़ा प्रदर्शन करने की कोशिश करेंगे। वो जी केवल झूठा वादा है। चौदह दिन की पेमेंट का जो वादा किया गया है वो पलिया फैक्ट्री में आप लोगों को दिख रहा है, बिल्कुल झूठा है। अभी पिछले साल का पेमेंट हम लोगों को नहीं मिल पाया है, जिसके और इस सत्र का हम लोग गन्ना लेके आ रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, सारे खर्चे हम लोगों को पड़ रहे हैं।
समस्या ये है हमारे जो है किसानों की समस्या ये है कि पिछले सत्र का अभी तक जो है कोई पेमेंट नहीं किया गया, दो चार दिन का किया गया है। इसीलिए किसान तो उसी पे निर्भर है। भाई किसान गन्ना बोता है, लागत लगती है, उसके बाद बेचता तब अगले सत्र का वो बीज लाता है, खाद लाता है, तभी तो आगे बो पाएगा। यदि उसको पेमेंट नहीं दिया जाएगा तो खेती कैसे करेगा? यही मेरी समस्या, यही मेरी मांग है। मिल वालों से यही मांग है कि मेरे पिछले सत्र का पूरा पेमेंट किया जाए, अगले सत्र का फिर जब गन्ना मेरा आ जाए तब उसके बाद आप इसका भी करिए। अब पिछला ही नहीं दे रहा तो अगला कहाँ से देगा? यही हमारी समस्या, यही हमारी मांग है। सरकार चौदह दिन में वादा किया था, मैं चौदह दिन में पूरा पेमेंट करेंगे, लेकिन कोई पेमेंट नहीं हुआ, पूरा साल बीत गया, दूसरे सत्र का काम चालू हो गया है, इसका मिल खुल गया, इसका मिल बंद हो जाए, इसको इसकी इसकी जो लेबर का पैसा पड़ रहा है इसको भी समस्या होगी, तब हमारी समस्या दूर करेगा ये।